नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Mahavir Vyas अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम amenorrhoea के बारे में बात करेंगे, इसकी वजह क्या होती है और इसका होम्योपैथी में treatment क्या होता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो amenorrhoea का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ मेंसेस, यानी माहवारी का न आना या रुक जाना। इसको दो प्रकार में क्लासीफाई किया जाता है। पहला है प्राइमरी amenorrhoea, यानी मेंसेस अभी तक शुरू ही नहीं हुआ, और दूसरा होता है सेकेंडरी amenorrhoea, यानी पहले मेंसेस रेगुलर था लेकिन अब किसी कारण से माहवारी आना बंद हो गया है। दोनों के कारण इसका diagnosis और treatment अलग-अलग होते हैं। यदि हम प्राइमरी amenorrhoea की बात करें तो हम जानते हैं कि आमतौर पर 12 से 13 साल की उम्र में माहवारी आना लड़कियों को चालू हो जाता है। यदि किसी लड़की को 16 साल के आयु तक माहवारी नहीं आती है तो उसको प्राइमरी amenorrhoea कहते हैं। इसके कुछ कारण हैं। तो पहला कारण है हार्मोनल, यानी, अ, पिट्यूटरी ग्लैंड में कोई तकलीफ हो तो उसके कारण एफएसएच और एलएच हार्मोन की कमी होने की वजह से पीरियड स्टार्ट नहीं होता। दूसरी इसकी वजह यूट्रस संबंधित या ओवरीज के संबंधित, अ, यानी कि ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की अगर कमी हो, ये कम निकलते हैं तो भी माहवारी स्टार्ट नहीं होती। और तीसरा है एब्सेंस ऑफ यूट्रस, यानी किसी लड़की को जन्म जाती यूट्रस का एब्सेंस होता है, यानी कि कंजेनिटल एनोमली की वजह से यूट्रस उसमें फॉर्म ही नहीं हुआ तो भी पीरियड्स नहीं आता है। तो इसका diagnosis बहुत ही जरूरी है। सेकेंडरी amenorrhoea के कारण के बारे में बात करें तो सबसे पहला इसका कारण है प्रेगनेंसी। हम सब जानते हैं कि प्रेगनेंसी रहते ही माहवारी आना बंद हो जाता है। दूसरी इसकी वजह मीनोपोज। नॉर्मली 50 ईयर की एज के आसपास, अ, फीमेल्स में मीनोपोज होता है, लेकिन किसी को ये अर्ली भी हो सकता है, यानी कि 35 या 40 ईयर की एज तक भी मीनोपोज हो सकता है। अ, तीसरी इसकी वजह है हार्मोनल इम्बैलेंस, अ, हाइपोथायरॉयडिज्म या हाइपरथायरॉयडिज्म या पीसीओडी, पीसीओएस की वजह से भी हार्मोन्स में इम्बैलेंस हो जाता है, इसकी वजह से भी माहवारी रुक सकती है। और, अ, चौथी इसकी वजह यूट्राइन इन्फेक्शन या एडेशन, ये बहुत ही रेयर कंडीशन है जिसको एशरमैन सिंड्रोम भी कहा जाता है। तो ये इसकी कुछ वजह सेकेंडरी amenorrhoea की। अ, हमेशा जब भी हम, अ, amenorrhoea का treatment करें तो सबसे पहले इसकी वजह ज्ञात करके ही इसका treatment करना चाहिए। तो आइए अब इसके कुछ होम्योपैथिक रेमेडीज के बारे में बात करते हैं। मित्रों, इसकी फर्स्ट मेडिसिन है Pulsatilla-30। टीनेजर जो गर्ल्स है इसको बहुत यूजफुल है। पीरियड्स इसमें बहुत ही लेट होते हैं और इसके कुछ और सिम्टम है जैसे वीपिंग टेंडेंसी, बहुत ही ज़्यादा रोना आता है, प्यास बहुत ही कम लगती है और जो पल्सेटिला की जो गर्ल होती है उसको ओपन एयर में यानी कि खुली हवा में बहुत ही अच्छा फील होता है। तो अगर टीनेजर लड़कियों में पीरियड्स बहुत लेट है या आने के बाद चार या छः महीने तक भी नहीं आए तो Pulsatilla-30 पोटेंसी में सुबह दोपहर और शाम लेना चाहिए, पीरियड्स रेगुलर हो जाएंगे। मित्रों, इसकी दूसरी मेडिसिन है Lycopodium-200। जो लाइकोपोडियम है इसकी जो गर्ल होती है इसको जो उसका डेवलपमेंट, जो बॉडी डेवलपमेंट होता है वो बहुत ही पुअर होता है। ब्रेस्ट भी इसमें अनडेवलप्ड रहते हैं और इसके जो डाइजेशन जो इसका है बहुत ही वीक रहता है। तो अगर ऐसे सिम्टम है और साथ में राइट ओवरीज में पेन होता है तो Lycopodium-200 पोटेंसी में सुबह में एक बार लेने से डेवलपमेंट भी सही तरीके से होने लगेगा और पीरियड्स भी रेगुलर हो जाएंगे। मित्रों, इसकी थर्ड मेडिसिन है Graphites-200। जो ग्रेफाइटिस होता है उसमें amenorrhoea के साथ अक्सर कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम भी रहता है और उसके जो पेशेंट होते हैं वो फैटी होते हैं थोड़े और उसको ठंड भी बहुत ज़्यादा लगती है। अगर ऐसे सिम्टम है तो Graphites-200 पोटेंसी में हफ्ते में एक बार इसकी पाँच गोली लेनी चाहिए, इससे कॉन्स्टिपेशन और amenorrhoea क्योर हो जाएगा। मित्रों, इसकी फोर्थ मेडिसिन है Apis mel.30। Apis mel में अक्सर राइट जो ओवरी होती है उसमें टिंगिंग पेन होता है यानी कि चुभन जैसा पेन होता है और जो पेट है और यूट्राइन रीजन है उसमें बहुत ही ऐंठन रहती है यानी कि टेंडरनेस रहती है। अगर ऐसे सिम्टम्स है तो Apis m.30 पोटेंसी में सुबह और शाम कुछ दिनों तक लेने से राइट ओवरी का पेन और amenorrhoea ठीक हो जाएगा। मित्रों, इसकी फिफ्थ मेडिसिन है Ignatia-1M। जो इग्नेशिया है उसमें अगर किसी को मेंटल शॉक लगाए, आघात लगाए और ग्रिप की वजह से माहवारी रुक गई तो Ignatia-1M पोटेंसी में यानी कि एक हज़ार पोटेंसी में हफ्ते में एक बार लेने से पीरियड्स फिर वापस शुरू हो जाएंगे। मित्रों, इसकी छठी मेडिसिन है Cimicifuga-30। Cimicifuga है उसमें जो amenorrhoea होता है वो एंडोक्राइन ग्लैंड की इनएक्टिविटी की वजह से होता है। ओवरीज में पेन होता है और वो जो पेन है वो थाइस तक जाता है और हिप टू हिप पेन होता है। अगर ऐसे सिम्टम है तो Cimicifuga-30 पोटेंसी में सुबह और शाम पाँच पाँच गोली लेने से ये पेल्विस का पेन, बैक पेन, थाइस का पेन वो भी ठीक हो जाएगा, एंडोक्राइन ग्लैंड ठीक से काम करने लगेगी और पीरियड्स भी रेगुलर हो जाएंगे। मित्रों, इसकी सिक्स्थ मेडिसिन है Senecio-30। इसमें रिटार्डेड मेंसेस होता है वो फंक्शनल amenorrhoea की वजह से होता है यानी कि ओव्यूलेशन ही ठीक तरह से नहीं होता।
तो Senecio-30 पोटेंसी में पाँच गोली सुबह शाम लेने से ओव्यूलेशन फिर से चालू हो जाएंगे और मेंसेस भी रेगुलर हो जाएगा। मित्रों, इसकी आठवीं मेडिसिन है Sepia-200। सेपिया का जो पीरियड्स होता है वो बहुत ही स्कैंटी होता है और बहुत ही लेट होता है और साथ में हेडेक होता है, इरिटेशन होता है। इसकी जो लेडी वो इनडिफरेंट रहते है, यानी कि उसको अपने हस्बैंड से या अपने बच्चों से भी इतना लगाव नहीं रहता। अगर ऐसे सिम्टम्स है तो Sepia-200 पोटेंसी में रात को पाँच गोली एक बार कुछ दिनों तक लेनी चाहिए, इससे ये सब सिम्टम क्योर हो जाएंगे। मित्रों, इसकी लास्ट मेडिसिन है वो एक मदर टिंचर है जिसका नाम है Jonosia Asoka-Q, यानी कि मदर टिंचर। सभी तरह के amenorrhoea में यूजफुल है। तो हमने इससे पहले जो आठ मेडिसिन की बात की उसके जो भी सिम्टम आपको मैच हो रहे वो केवल एक ही मेडिसिन आपको लेनी है, लेकिन वो सभी में से कुछ भी आप एक मेडिसिन से लेकर करें, लेकिन साथ में अशोका का मदर टिंचर दस बूंद सुबह दोपहर और शाम आधे कप पानी के साथ जरूर लीजिए। तो ये पीरियड्स को एस्टाब्लिश करने में बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है। मित्रों, उम्मीद है आपको ये जानकारी यूजफुल लगी होगी। कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं। नमस्कार, जय हिंद।